Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को ब्लाउज़ की साइड की perfect fitting kaise karte hain वो बताने वाली हूँ। कई बार blouse fitting करते समय फ्रंट या बैक का पार्ट बड़ा हो जाता है या स्लीव जॉइंट करते समय आर्म होल में जब हम स्लीव जॉइंट करते हैं तो वो ऊपर नीचे हो जाता है। तो इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इस तरीके से अगर आप ब्लाउज़ की फ़िटिंग करेंगे तो आपकी ब्लाउज़ की साइड की सिलाई एकदम सीधी आएगी और कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट पूरा ब्लाउज़ सिलकर रेडी कर लिया है। फ्रंट और बैक पार्ट भी अच्छे से जॉइंट कर लिया है। अब हमें स्लीव जॉइंट करना है। परफेक्ट तरीके से साइड फिटिंग करने के लिए आपको स्लीव्स भी परफेक्ट तरीके से जॉइंट करना होगा। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने स्लीव्स की कटिंग कर ली है और ये हमारा स्लीव्स का बॉटम है और आगे मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ा है। तो इसी पॉइंट से हम ऊपर की तरफ एक सीधी लाइन खींच लेंगे। नीचे हमने डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ा है तो यहाँ पर भी हमें डेढ़ इंच के मार्जिन से ही लाइन को जॉइंट कर लेना है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ तक हमने जॉइंट किया है, यही हमारा फिटिंग पॉइंट है। और ये जो हमारा आगे और पीछे का पार्ट है, आपको इसे अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। कई बार क्या होता है, जहाँ तक हमारा फिटिंग पॉइंट होता है, आगे या पीछे का पार्ट बड़ा या छोटा हो सकता है। तो आपको इस तरीके से कैंची से उसे छाट लेना है। मतलब कि जहाँ तक हमारा फिटिंग पॉइंट है वहाँ तक कपड़ा आगे और पीछे का बराबर से होना चाहिए, बड़ा या छोटा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब हम इसे जॉइंट करते हैं तो उसकी सिलाई भी आगे या पीछे आ सकती है। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से बराबर से कट कर लिया है। अब हम इसे ब्लाउज़ में जॉइंट करेंगे। स्लीव जॉइंट करने से पहले हमें ब्लाउज़ को भी अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। बैक और फ्रंट पार्ट को हमें इस तरीके से अच्छे से मिलाकर रख लेना है और इसे चेक कर लेना है। कई बार आगे या पीछे का पार्ट पाव इंच के मार्जिन से बड़ा हो सकता है। आप देख सकते हैं मेरा पीछे का पार्ट पाव इंच के मार्जिन से थोड़ा सा बड़ा लग रहा है। तो सबसे पहले हम ब्लाउज़ का चेस्ट नाप लेंगे। तो मेरे ब्लाउज़ का साइज़ था थर्टी एट, तो उसका फोर्थ पार्ट आएगा साढ़े नौ और हाफ इंच लूजिंग के लिए लेंगे यानी दस इंच। इसे हमें यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रेच करके नाप लेना है। तो मैं यहाँ पर दस इंच पर एक मार्क लगा दूँगी। अभी हम ब्लाउज़ को अच्छे तरीके से बराबर से रख लेंगे और इसे नाप लेंगे। ये देखिए, पीछे के पार्ट में मेरा पाव इंच एक्स्ट्रा है तो इसे भी हम कैंची से बराबर कर लेंगे। आप देख सकते हैं जहाँ पर मेरा फिटिंग का पॉइंट है वहाँ तक हमें आगे और पीछे के पार्ट को बराबर से कर लेना है। इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी चेक कर लेंगे।
दोनों पार्ट को हमें अच्छे से मिलाकर रख लेना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ब्लाउज़ कटिंग करते समय यहाँ पर मेरी मार्किंग थी, तो यहाँ पर मुझे पॉइंट दिख रहा है, तो यहाँ पर मैं मार्किंग कर लूँगी। और ये जो हमारा बैक पार्ट एक्स्ट्रा है उसे हम मार्किंग तक बराबर कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे बराबर कर लिया है। तो चलिए अब हम इसमें स्लीव जॉइंट कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से ब्लाउज़ को मैंने ओपन करके रख लिया है। अब हम स्लीव्स जॉइंट करेंगे। तो ये मैंने यहाँ पर स्लीव्स ले लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें सेंटर से सेंटर मिलाना है और स्लीव्स को, स्लीव्स का जो हमारा फ्रंट आर्महोल का शेप है उसे हमें फ्रंट पार्ट के ऊपर ही रखना है। और इस तरीके से हम ब्लाउज़ और स्लीव्स का सेंटर से सेंटर मिलाएंगे और पाव इंच के मार्जिन से हम इसे जॉइंट कर लेंगे। स्लीव जॉइंट करते समय आपको एक किनारे से स्लीव को जॉइंट नहीं करना है। इसी तरीके से ब्लाउज़ और स्लीव्स का सेंटर सेंटर मिलाकर ही आपको हाफ स्लीव जॉइंट कर लेना है। उसके बाद हम दूसरा हाफ स्लीव भी जॉइंट करेंगे। यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ एक ही सिलाई लगाकर दिखाई है, पर जब आप स्लीव जॉइंट करेंगे तो आपको इसमें डबल सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छी तरीके से स्लीव्स को जॉइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से नीचे की पट्टी को फोल्ड करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम स्लीव्स को नाप लेंगे। तो मेरी स्लीव्स की लंबाई है साढ़े नौ इंच, तो मैं यहाँ पर एक मार्किंग कर दूँगी। अब हमें नीचे से इसे फोल्ड कर लेना है। तो ये जो मेरा नीचे की बॉर्डर है वो लॉक है, इसलिए मैं यहाँ पर सिंगल पट्टी ही फोल्ड करूँगी। अगर ये आपकी लॉक पट्टी नहीं है तो आपको यहाँ पर डबल फोल्ड कर लेना है, नहीं तो इसकी सिलाई के धागे दिखेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से नीचे से मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने स्लीव्स को अच्छे तरीके से जॉइंट कर लिया है। इसी तरीके से आपको दोनों स्लीव जॉइंट कर लेने हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर दोनों स्लीव जॉइंट कर लिए हैं। अब हम ब्लाउज़ की फ़िटिंग करेंगे। तो फिटिंग करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर मेजरमेंट्स डाल लेंगे। तो इस तरीके से कमर को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। अब हम यहाँ से कमर का नाप लेंगे। तो मेरा कमर का नाप है थर्टी सिक्स, उसका फोर्थ पार्ट आएगा नाइन इंच। नाइन इंच पर हम दोनों तरफ मार्किंग कर लेंगे। अब हम यहाँ से स्लीव्स बॉटम भी मेजर कर लेंगे। तो ये देखिए, स्लीव्स को हमें अच्छे से मिला करके रख लेना है और स्लीव बॉटम नाप लेना है। तो मेरा स्लीव बॉटम था ग्यारह इंच, उसका हाफ करेंगे साढ़े पाँच इंच। इसी तरीके से दोनों तरफ मार्किंग कर लेनी है। अब हम फ्रंट पार्ट में मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये हमारी एक्स्ट्रा लुक की पट्टी है, तो इसे छोड़कर हमें नाप लेना होगा। तो कमर पर हम नाप लेंगे नौ इंच और चेस्ट में हमें नाप लेना होगा चेस्ट का fourth part plus half inch यानी कि दस इंच। तो इस तरीके से कपड़े को थोड़ा सा स्ट्रेच करके हमें दस इंच पर एक मार्क लगा लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक मार्क लगा लिया है। अब हम इन दोनों पॉइंट्स को सीधा जॉइंट कर लेंगे।
अब हम यहाँ से स्लीव्स का फिटिंग पॉइंट देखेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारा स्लीव्स का फिटिंग पॉइंट है, इसे भी हमें इसी लाइन से जॉइंट कर लेना है। तो इस तरीके से अगर आप स्केल से मार्किंग कर लेंगे तो आपको फिटिंग करने में आसानी होगी। तो ये देखिए यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है। अब हम दूसरी साइड में मार्किंग करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जो हमारी पट्टी है ये हुक की पट्टी होती है और इसे हमने अंदर की तरफ फोल्ड किया हुआ होता है, तो ये एक्स्ट्रा नहीं होती। तो इस तरफ आपको मार्किंग करते समय इस पट्टी को भी नाप लेना होगा। तो नीचे की तरफ हम नाइन इंच पर मार्किंग करेंगे और ऊपर की तरफ हम दस इंच पर मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए दोनों पॉइंट्स मैंने लगा लिए हैं। यहाँ पर भी हम स्केल की मदद से इन दोनों पॉइंट्स को सीधा जॉइंट कर लेंगे। अब हम यहाँ से स्लीव्स का बॉटम भी चेक कर लेंगे। तो हमारा स्लीव्स का बॉटम था ग्यारह इंच, उसका हम हाफ करेंगे तो वो आएगा साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से स्लीव्स के आगे पीछे दोनों तरफ हम मार्किंग कर लेंगे और इसे भी सीधा जॉइंट कर लेंगे। ये हमारी ब्लाउज़ की मार्किंग हो गई है। अब हम ब्लाउज़ को सबसे पहले सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आपको ब्लाउज़ को सीधा कर लेना है। और ये आप देख सकते हैं ये हमारे फिटिंग पॉइंट है, तो इन्हें हमें अच्छे से मिला लेना है। इसके मिलाने के बाद किनारे से हम एक सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर मैं आपको पहले ही दिखा देती हूँ। ये देखिए ये हमारा फिटिंग पॉइंट है और ये हमारा स्लीव का फिटिंग पॉइंट है। तो यहाँ से हम नीचे की तरफ एक सीधी लाइन खींच लेंगे। अभी आप देखिए ये हमारा बैक का फिटिंग पॉइंट है। तो हमें इन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए किनारे से एक सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से दोनों पॉइंट को आपको मिला लेना है और किनारे से एक सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए आप देख सकते हैं दोनों पॉइंट को हमने बराबर से मिला लिया है। इसी तरीके से आपको भी मिला लेना है। और ये देखिए यहाँ पर भी हमारे ये जो स्लीव बॉटम के दोनों पॉइंट है इन्हें भी अच्छे से मिला लेंगे और एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से सिलाई लगाने से हमारी जो फिटिंग के धागे दिखते हैं वो बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे, ये परफेक्ट से हमारी फिटिंग आ जाएगी। ये जो किनारे पर एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम कैंची से कट कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी आपको सिलाई लगा लेनी है।
ये देखिए, दोनों तरफ हमने सिलाई लगा दी है। अब हम ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे। ये देखिए, मैंने ब्लाउज़ को उल्टा कर लिया है। अब हम इसके किनारे से एक सिलाई और लगा लेंगे। अब हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर पहले से ही मार्किंग करके रख लिया था। अब इसी मार्किंग से हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ आपको सिलाई को लॉक कर देना है ताकि हमारी सिलाई निकले नहीं। ये देखिए, नीचे की तरफ भी हमें इसे अच्छे से लॉक कर देना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब इसके किनारे पर पाव पाव इंच के मार्जिन से हम दो एक्स्ट्रा सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमने साइड की फिटिंग कर ली है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा सिलाई लगा करके फिटिंग कर ली है। इसी तरीके से दूसरे साइड में भी फिटिंग कर ली है। अब मैं ब्लाउज़ को आपको सीधा करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारी ये जो साइड की फिटिंग है इसकी सिलाई एकदम सीधी आई है, कहीं पर भी ये बिल्कुल टेढ़ी या कम या ज़्यादा नहीं हुई है। आप देख सकते हैं दोनों तरफ हमारी साइड की सिलाई एकदम सीधी आई है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जहाँ हमने आर्म होल जॉइंट किया है वो भी परफेक्ट जॉइंट हुआ है, कहीं पर भी ऊपर या नीचे नहीं हुआ है। तो ये देखिए, मैंने आपको सीधी तरीके से blouse fitting करने का आसान तरीका बता दिया है। अगर आपको मेरा video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे video को लाइक, share और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्पफुल videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank.